बड़ा ऑपरेशन स्टार्ट कर दिया है, जिसके अंडर हम कोशिश कर रहे हैं कि Chinese fishermen, जो चाइनीज नागरिक हैं जो डूब रहे हैं कहीं इंडियन ओशन में, उनको हम बचा पाएं। नाउ ये काम ऑफ कोर्स बहुत ही मुश्किल होगा, क्योंकि China के जो मछुआरे थे इलीगल तरीके से फिशिंग कर रहे थे एक जगह पर, और फिर इनकी बोट डूब गई और 39 fishermen डूब गए। दो मछुआरों की बॉडीज मिल चुकी है, मतलब कि दो डेथ्स कंफर्म हो चुकी हैं। तो अब कोशिश ये है कि बाकी 37 जो मछुआरे इंडियन ओशन में कहीं हैं उनकी जान हम बचा पाएं। नाउ ऑब्वियसली भारतीय नौसेना जब अपना इतना सारा इंफ्रास्ट्रक्चर, हमारा पोसाइडन पी एट जो हमने यूएसए से परचेज किया है, ये सब जब हम इस्तेमाल कर रहे हैं China के सिटीजन्स को बचाने के लिए, China को थैंक यू बोलना होगा। और China से जब पूछा गया कि देखिए इंडिया आपकी हेल्प कर रहा है आपके fishermen को बचाने के लिए, तो उसके रिस्पॉन्स में China ने इंडियन Navy की तारीफ करी और ये कहा कि हाँ बिल्कुल, वी आर थैंकफुल कि इंडिया आज के समय हमारी हेल्प कर रहा है। पीपल्स रिपब्लिक ऑफ China ये रहा, इनको अगर फिशिंग करनी है तो अपने इलाके के आसपास करो, मैक्सिमम पैसिफिक में थोड़ा सा आगे चले गए। ये लोग all the way Indian Ocean में यूएसए के मिलिट्री बेस के पास फिशिंग क्यों कर रहे थे? China बड़े स्केल पर इलीगल फिशिंग करता है दुनिया भर। कोई भी ओशन हो, कोई भी देश हो, वहां पर China के मछुआरे चले जाएंगे बिना परमिट के, बिना अप्रूवल के, और वहां पर मछलियां पकड़ना स्टार्ट कर देंगे। और ओवर द इयर्स कई देश हैं जो कंप्लेन कर चुके हैं कि China के मछुआरे जिनको अपने इलाके में फिशिंग करनी चाहिए, ये अपने इलाकों में इतनी ज़्यादा फिशिंग करते हैं कि यहाँ पर मछलियाँ बचती नहीं हैं, श्रिम्प्स बचते नहीं हैं। उसके बाद ये बाकी देशों का जो कोस्टल एरिया है वहाँ पर पहुंच जाते हैं फिशिंग करने के लिए। ऑफ कोर्स इसका रीज़न ये है, China में एक बड़ी आबादी है जो फिश खाना पसंद करती है, तो डिमांड है। तो जब भी इनके मछुआरे एक कंट्री को टारगेट करते हैं तो जिस कंट्री को भी ये टारगेट करते हैं ना, उसके आसपास पहुंच जाता है China का फिशिंग अरमाडा। अरमाडा जो एक वर्ड है ना, ये एक टाइम पर यूज किया जाता था एक नौसेना की बड़ी फ्लीट के लिए, मतलब बहुत सारी नेवल शिप्स आ रही है, उसको कहते थे देखिए अरमाडा आ रहा है। और आज के समय देखो China की जो ये फिशिंग शिप्स हैं ये भी इकट्ठा इतनी सारी आती है कि दूर से देखो तो लग रहा होता है कि इन्वेजन हो रही है, कोई अटैक सा हो रहा है। और सिचुएशन देखिए इतनी खराब है कि ये टॉपिक, China की इलीगल फिशिंग का टॉपिक क्वाड की मीटिंग्स में डिस्कस किया गया था। क्वाड कंट्रीज ने मिलकर यह भी डिसाइड किया कि इलीगल फिशिंग पे हम रोक लगाएंगे और एक्शन लेंगे इसके अगेंस्ट। मगर काफी बार Srilanka China के बहुत सारे वेसल्स के जो फिशिंग राइट्स है ये कैंसिल कर चुका है, इनको वापस भेज चुका है, मगर तब भी बिना अप्रूवल के China की जो शिप है ये Srilanka का जो साउथ का एरिया है ना, फिशिंग करने आ जाती है। और मोस्ट रिसेंटली क्या हुआ कि एक इनकी शिप थी जिसका नाम है लू पैंग युआन यू 028, ये जब फिशिंग कर रही थी Srilanka के साउथ में, अचानक से वेव्स आई और ये शिप कोलैप्स कर गई। China की जो शिप्स की क्वालिटी है बहुत ही ज़्यादा पुअर होती है और China के अरमाडा में एक बात बहुत ही ज़्यादा कॉमन आपको मिलेगी, कोई किसी की हेल्प करने के लिए नहीं आता। बड़ा रेयरली होता है कि ये अरमाडा एक दूसरे की हेल्प करे, क्योंकि हर कोई जो यहाँ पर शिप है ना उसका एक मोटिव है प्रॉफिट। आसपास जो फिश बची हैं वो भी खत्म करने के लिए जाना है। तो अभी देखिए Srilanka से 900 नॉटिकल मील दूर यहाँ पर China की जो शिप है ये बिल्कुल कोलैप्स कर गई।